हाँ, welcome to SANJAI PANDEY CLASSES। This is Sanjay Pandey और केमिस्ट्री टीचर। हम लोग class11 में थर्मोडायनेमिक्स कर रहे थे। कितने लेक्चर हो चुके? 5 हो चुके हैं। तो फिर लेक्चर नंबर 6 हेडिंग करिए, this is lecture number 6। और हम लोग, आ, लास्ट में वर्डन के 3 क्वेश्चन हम लोगों ने किए थे, मतलब है ना। तो अभी जैसे हम लोग क्लास के पहले ये बात कर रहे थे कि कैसे, क्या अभी लिखा था हम लोगों ने, brain does what it is told. दिमाग वही करता है जो इसे करने को कहा जाता है, ठीक है। तो अगर आप ये कह दिए हमारी मेमोरी वीक है, तो कहेगा हाँ यस you are right, तो नहीं याद करेगा फिर। अब तो मेमोरी वीक है तो क्या याद करेगा। और फिर मेरी मेमोरी बहुत स्ट्रांग है अगर इंस्ट्रक्शन के अंदर, तो फिर आप सोचना शुरू करेंगे कि मेरी मेमोरी स्ट्रांग है। तो जैसा अपनी सेल्फ इमेज बनाएँगे उसी तरह से ब्रेन काम करना शुरू कर देता है। ब्रेन अपने आप कुछ नहीं करता, सब आप कहते हैं उसको। तो जो इसको कह दीजिए, और ये हमेशा ये कहता है यू आर राइट, चाहे गलत काम हो चाहे सही काम हो, हमेशा आपसे एग्री करेगा हमेशा। तो आपकी जिम्मेदारी आप इसको क्या कहते हैं, ठीक है। और दूसरा एक काम ये कर लेते हैं आज से, देखिए ये हिंदी में लिखिए जरा, हिंदी में लिखिए सत, हिंदी में लिखिए, हिंदी लिख सकते हैं कि नहीं, सत सहस्त्र, सत सहस्त्र, सत सहस्त्र साधना, सत सहस्त्र साधना। साधना वर्ड तो समझते होंगे, साधना,
Yes sir.
हाँ साधना क्या होता है?
Sir ध्यान।
ध्यान, बहुत अच्छा। साधना मतलब किसी चीज में फोकस करना, है ना। साधना मतलब फोकस, सिंपल है, फोकस है, कहाँ पर ध्यान आपका लगता है। सत का मतलब होता है 100, सत का मतलब एरो बना के नीचे लिखे 100, सत का मतलब 100। सहस्त्र, हाँ बोले,
सर सत का मतलब तो ट्रुथ हो।
हाँ वो सत्य होता है, वो सत्य है, हाँ।
तो सत
सहस्त्र का मतलब 1000, 1000 बस। This is the secret of success. अगर आपने ये डिसाइड कर लिया कि कम से कम 100 बार हम प्रैक्टिस करेंगे, कम से कम 100 बार, और अगर बड़े सपने हैं तो 1000 बार, आगे कोई लिमिट नहीं है, आगे कोई लिमिट नहीं।
हजार।
बट ये कंफर्म है कि आप किसी फील्ड के एक्सपर्ट मास्टर बनना चाहते हैं तो यही फिनोमेना अप्लाई करना पड़ेगा आपको। क्या करना पड़ेगा? सत सहस्त्र साधना करनी पड़ेगी। कितनी बार? कम से कम कम नहीं, कम से कम 100, इससे नीचे कोई मतलब ही नहीं है, कोई मतलब नहीं है भाई।
Hundred.
आप देखिए जितने गाने आपको याद हुए हैं अभी तक वो इसी फॉर्मूले से याद हुए हैं।
Yes, yes.
हाँ, कोई गाना इससे कम नहीं सुना होगा आपने। <laughs> Not less than hundred, not less than hundred, इससे ज़्यादा ही है, इससे तो याद हो जाता है फिर वो। तो वही चीज़ यहाँ पर भी है भाई। कल का डेटा आज तो आपको याद था ना कि 246 लीटर वॉल्यूम था पिछले टर्न का, आज आपको याद था, और, और we to भी याद था, फिर नंबर ऑफ मोल भी याद था, फिर आपने रिवर्सिबल एक्सपेंशन ही बताया, रिवर्सिबल एक्सपेंशन बताया। तीसरा वाला रिकॉल करके बता दिए वर्क डन क्या था, थर्ड वाला क्या था वर्क डन,
मतलब वो आंसर
मतलब तीन नहीं, थ्री पार्ट्स थे क्वेश्चन में ना, तीन तरह के वर्क डन निकालने थे हम लोग को।
हाँ।
पहले में रिवर्सिबल एक्सपेंशन था, फिर Irreversible expansion.
Irreversible.
बहुत अच्छा फॉर्मूला बोलिए इरिवर्सिबल का,
हाँ, इरिवर्सिबल एक्सपेंशन करना sir, W is equal to irreversible expansion.
याद करिए Rachel,
Yes sir, W
P delta V.
P delta V minus P delta V minus P delta V. फिर तीसरा क्या था वो रिकॉल करना है।
isochoric
Choric with seventy one hundred seventy degree C ऐसा कुछ।
for
बहुत अच्छा, हाँ ऐसा कुछ था। देखिए ये था W is equal to, W is equal to plus N R, हाँ delta T, N R delta T.
delta T
तो इस वर्क को हम लोगों ने क्या नाम दिया था? This is called work done during isochoric heating, isochoric heating, isochoric heating.
process
तो ये हुआ था ना कि W expansion work तो जीरो रहेगा, अगर आइसोकोरिक है तो expansion will be zero, but isochoric heating में वर्क डन होगा in terms of in change in internal energy. तो ये, ये वर्क डन आएगा वहां पे, है ना। N number of moles of gas हो गया, आर की वैल्यू बताइए Rachel.
gas constant
two two point zero नहीं sorry two point three
No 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 no, R की वैल्यू, आर की वैल्यू थोड़ी देर, थोड़ी देर इस पे प्रेशर डालेंगे, फिर अगर ये बेचारा नहीं कर पाएगा तो इसकी हेल्प करेंगे।
फोर पॉइंट
हाँ बहुत अच्छा,
थ्री
हाँ
टू
हाँ
थ्री सिक्स
कोई बात नहीं, अब कॉपी देख लीजिए, क्योंकि पहले एफर्ट कर चुके हैं आप ना, अब करेंगे तो ज़्यादा याद होगा।
eight point three one four
हाँ 8.314, मतलब ये प्रोसेस होगा लर्न करने का।
three one
पहले अपने आप एफर्ट करेंगे, एफर्ट करने के बाद अगर थोड़ा सा देखा तो वो याद हो जाएगा। अगर आप हमेशा बस तुरंत देख, देखेंगे तो जल्दी याद नहीं होगा, मतलब जितना आप इस पर प्रेशर डालेंगे तब जल्दी याद होगा, तब जल्दी याद होगा। ठीक है, तो आर की वैल्यू क्या है?
three one
8.314 यूनिट। कॉपी मत देखिए ना,
लीटर नहीं।
Kilo joule.
हाँ ना,
Kilo
जूल
जूल्स थी, 8.31 जूल्स है ये, 8.31 जूल्स है।
हाँ।
और जो लीटर एटमॉस्फेयर कह रहे थे वो कौन सी वैल्यू है? आर की वैल्यू 0.0821, 0.0821, 0.0821 litre atmosphere पर मोल पर केल्विन, पर मोल पर केल्विन। बस कुछ नहीं है, ये काम सोते समय जब आप बेड पे जाते हैं, रोज हम इस बात को कहते हैं, रोज इस बात को कहते हैं। और इस फिनोमेना का नाम क्या है? This is called mental diary, this is called mental diary. जब आप सोते समय, मतलब सोने के जस्ट पहले, सबकॉन्शियस माइंड बहुत एक्टिव रहता है, उसमें अगर डेटा चला गया तो बहुत जल्दी मेमोरी में चला जाता है वो। तो जब बेड पे लेटते हैं उस समय आप फार्मूला रिकॉल करिए, आपको लगेगा नींद आ रही इसमें क्या होगा, नहीं, उसी समय होता है, क्योंकि कॉन्शियस माइंड उस समय सो रहा होता है। तो सबकॉन्शियस माइंड, सबकॉन्शियस माइंड वो बहुत एक्टिव होता है, है ना, और उसी से मेमोरी बहुत शार्प हो जाएगी आपकी। तो ये काम सोते समय जरूर किया करिए कि जो भी नई चीज़ें आज लर्न किया हमने, सोते समय जितना जितना याद आ रहा है उतने करते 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 सो गए। डेली की हैबिट होगी, जैसे आँख बंद हुई बिस्तर पे, बस कोई ना कोई फॉर्मूला, कोई ना कोई न्यूमेरिकल, कोई ना कोई फिनोमेना, जो भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो जो भी याद आ जाए, क्योंकि जब हम करना शुरू करेंगे ना तो ये थोड़ी देर में हैंग करता है, हैंग करने में नींद आ जाती है। नींद जब कॉन्शियस माइंड एकदम शांत हो जाए तो नींद अपने आप आ जाती है, अपने आप आ जाती है। जैसे कुछ लोग हैं ज़्यादातर लोगों को नींद नहीं आती, लेटे रहते, करोड़ बदलते रहते हैं, नींद नहीं आती। क्यों? क्योंकि इंजन स्टार्ट रहता है उनका, थॉट चलते रहते हैं, थॉट चलते रहते हैं। अगर थॉट खूब चल रहे हैं तो नींद जल्दी नहीं आएगी। थॉट को कम करने का क्या तरीका है? इसको कोई काम पकड़ा दीजिए, और नहीं तो ये आपको पकड़ा देगा, और ये पकड़ाएगा तो ना सोने भी नहीं देगा
जाने
जा।
ज़्यादा
<laughs> तो ये माइंड के मैकेनिज्म समझ लीजिए। माइंड को कहते हैं कि it is a terrible boss,
And a good, but a good slave.
but हाँ, but it is a wonderful slave also, wonderful slave also. तो डिपेंड करता हम इसको क्या बना के रखते हैं, क्या बना के रखते हैं। देखिए तीन ऑप्शन देखिएगा। जैसे सुबह सो के उठते हैं, अपने आप को रेट कीजिएगा कि हमारे साथ क्या होता है। जैसे सुबह सो के उठते हैं तो do you feel excited very next moment कि आज ये करना, ये करना, ये करना, जैसे आंख खुलती है, नंबर वन फर्स्ट ऑप्शन ये था, यस और no? Do you feel excited आज ये करना, ये करना, ये करना, ये करना? नो, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन, सेकेंड ऑप्शन अगर, अगर इसमें यस होता देन your personality वो सात्विक, Sattvic people are always excited, always, always, always. They are full of enthusiasm, they are always enthusiastic. Enthusiasm भरा रहता हूँ। जैसे सो के उठे तुरंत अब ये करना, ये करना, ये करना, ये करना, सेकंड ऑप्शन। जब आप सो के उठते हैं तो are you worried, stress out, fatigue नहीं होता है?
No sir.
अच्छा ठीक है। अगर ये होता then you'd have been rajasic.
Yes.
S R T, तीन, तीन तरह की पर्सनैलिटी उस दिन बात हो रही थी ना,
Sattvic
किसके अकॉर्डिंगली? भगवत गीता के अकॉर्डिंगली। ये भगवान लॉर्ड कृष्ण ने बताया कि तीन तरह की पर्सनैलिटीज होती है, ठीक है। सात-, सात्विक क्या होगा? They, they love morning, they are morning risers. Sattvic people are morning risers, सुबह उठते हैं वो, रात को जल्दी सो जाते हैं, जल्दी सो जाते हैं, जल्दी सो जाते हैं। फूड कैसा होता है इनका, सात्विक वालों का?
raw
रॉ फूड होता है, फ्रेश होता है। They love fruits not food.
fruits
नहीं, दे, हम, हम क्या कह रहे हैं, पहले सुनिए हमको। हमने कहा they love fruits not food.
oh okay
वो लोग फ्रूट ज़्यादा पसंद करते हैं। क्यों? क्योंकि इनको पता होता है, खूब बढ़िया सुनिएगा, इनको ही पता होता है कि food makes you passionate, food makes you passionate, क्योंकि एनर्जी आती है ना। And fruits make you compassionate. Compassion is what? Compassionate, empathy.
Empathy.
बहुत अच्छा कि उनके अंदर हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में ये कहते हैं करुणा। ये वर्ड सुना है, करुणा,
हाँ सर।
करना yes sir.
है ना?
हाँ।
करुणा मतलब जैसे आप जा रहे थे और कुछ कर तो नहीं सकते, लेकिन आपने किसी काऊ को देखा, उसको चोट लगी थी, तो आप कुछ नहीं कर रहे हैं, लेकिन एक मिनट खड़े होकर प्रेयर तो कर सकते हैं ना कि गॉड इसको जल्दी हील। ये करुणा हो गया, ठीक है। या आपने क्या किया, अपने टिफिन से एक रोटी निकाली, उसको खिला दिया, कहो तुम जल्दी ठीक हो जाओ, बाय, कल मिलेंगे, बस हो गया, काम हो गया, ठीक है। क्योंकि गॉड क्या करता है, गॉड इंटेंट देखता है आपका, कंटेंट नहीं, इंटेंट देखता है, एक्शन नहीं, एक्शन के पीछे का इंटेंट। भाई आपको हम आपने, हमने आपको खाना खिलाया, रोटी दिया, तो एक तरीका ये, ये लो रोटी, ऐसे फेंक के दे दिया रोटी, कैच करो रोटी। दूसरा, आपके पास आके आपके प्लेट में रखा हमने, आपको अच्छा लगेगा यार, रोटी दोनों में दिया गया, लेकिन अब इंटेंट पे फर्क पड़ता है, ठीक है। तो इनके अंदर मतलब जब जो फ्रूट्स खाते हैं तो उनके अंदर क्या होता है, कंपैशन होता है। सात्विक पीपल होते हैं वो, कंपैशन, वो गलत सोच ही नहीं सकते हैं, आपको हार्म कभी नहीं करेंगे वो ना, कभी नहीं करेंगे, वो सोच ही नहीं पाएँगे उस तरीके के बारे में, ठीक है। एंड रिमेंबर, अभी एकदम लास्ट वाला पॉइंट करेंगे कि तीनों में सबसे बढ़िया कैरेक्टर कौन सा है और क्यों?
सात्विक
हाँ सात्विक है, क्यों?
क्योंकि लोग कंपैशनेट होते हैं।
कंपैशनेट होते हैं। Only these people are happy all the time,
Yes sir.
all the time is the important thing, all the time. ये लोग, ये लोग कब खुश होते हैं? राजसिक लोग कब खुश होते हैं? ये कभी खुश नहीं होते, because they are greedy, they want दिल मांगी मोर, इनको और चाहिए, तो और की तो कोई लिमिट नहीं है, जो मिल गया उसकी खुशी नहीं है। मतलब बच्चे का 95% आया तो फादर क्या कहता है, 5% रह गया यार, थोड़ा और मेहनत करते तो 100 आ जाता। ये फादर कह रहा है। ये फादर किस कैटेगरी में जाएगा? राजसिक वाले में जाएगा। सात्विक वाला क्या बोलेगा?
बहुत अच्छा।
माय गॉड, नहीं माय गॉड यार, हमारा तो इतना नंबर कभी नहीं आया जिंदगी में। बच्चे को कैसा लगेगा सुन करके? फादर अपने बारे में कह रहा है कि यार हमारा इतना नंबर तो कभी नहीं आया, इतने में तो 3 बच्चे पास हो जाए <laughs> जितना नंबर तुम ले आए हो। <laughs> कैसे यार, कैसे, मतलब गजब यार, मजा आ गया। बस इतना कह के चुप हो जाइए। अब देखिए बच्चे से बॉन्डिंग कैसी होगी आपकी, आगे पीछे नाचेगा आपके वो, अब वो बाहर दोस्ती नहीं करेगा, कहीं नहीं जाएगा, अब आपसे दोस्ती करेगा वो, क्योंकि अप्रिशिएशन बड़ी ताकत होती है, बहुत ताकत होती है अप्रिशिएशन में। You just start appreciating any person, वो आपके आगे पीछे नाचने लगेगा। यस, लेकिन यही तो हम लोग नहीं कर पाते। हम लोग अप्रिशिएशन जगह हम लोग को हेटेड होता है, हमको जेलसी होती है। तो फिनोमेना एकदम सिंपल सा है, ठीक है। और अल्टीमेट पर्पस तो हैप्पीनेस है ना, जो भी कर, कर रहे हैं, तो फिर वो फॉर्मूला सीखिए जिससे हैप्पीनेस मिलती हो। तो ये जो अभी आपने कहा वाई सात्विक पीपल are क्या है, ऑल द टाइम, सबसे important all the time. Why? Because they are into service all the time.
they are into service. इनका पूरी लाइफ ही इसीलिए होती है, क्या दे दें आपको, बिकॉज इनको ये पता रहता है givers are happy, takers are unhappy. Givers are happy, givers are happy. ठीक है, ज़्यादातर लोग ऐसे रखते हैं और सात्विक लोग ऐसे रखते हैं, ये डिफरेंस है। <laughs> अब आप डिसाइड करेंगे। अच्छा, और दोनों के विश फुलफिल होती है, ये भी होता है और ये भी होता है। जो आप चाहेंगे गॉड ग्रांट कर देता है एज यू विश, चाहे ऐसा बन जाइए चाहे ऐसा बन जाइए। कुछ लोग मतलब भूखे रहना पसंद करेंगे लेकिन ऐसे नहीं करेंगे, और कुछ लोग जरा सा हुआ वो चाय पत्ती खत्म हो गई थी, है आपके यहाँ क्या, पड़ोसी आके नॉक कर देगा दस बजे रात को। अरे चाय पीना जरूरी है, अगर चाय पत्ती खत्म हो गई है तो पहले तो ध्यान रखना चाहिए, अगर खत्म हुई तो मत चाय पियो, मांग क्यों रहे हो यार, क्या हैबिट डेवलप कर, बच्चों को क्या सिखा रहे हो, बच्चा देख रहा है ना मम्मी कहीं बगल में चाय पत्ती लेने के लिए, वो अभी दूध खत्म हो गया, दूध थोड़ा मिल जाएगा दस बजे रात को, क्या वो गेस्ट आ गए दूध खत्म हो गया, अरे बच्चे को भेजिए बाहर से ना लाने के लिए, क्या बच-, बच्चा क्या सीख रहा है, नहीं बगल से नहीं मांगना है, और नहीं तो वही बच्चा भी सीख रहा है, वही बच्चा सीख रहा है, वही बच्चा सीख रहा है, है ना। कुछ चार पाँच साल पहले एक पेरेंट आए थे, वो मतलब जैसे कुछ लोगों का नेचर होता है, तो वो पेरेंट अपने बच्चे के बगल में बैठा करके और फीस कंसेशन की बात, बच्चा बगल में बैठा हुआ है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर मतलब उन्होंने कहा मैंने कम कर दिया, और कम करना था, आदत होती है कुछ लोग की, और थोड़ा और कम हो जाए, और कम हो जाए। उन्होंने फिर तीन बार और कहा कम करने के लिए। मैंने बताया कि सर टीचर को नहीं मिलेगा, जीएसटी इन्वॉल्व होती है और बिल्डिंग के एक्सपेंसेस होते हैं, सब होता है। आपने कहा तो मैंने तुरंत देखिए कर दिया, ऐसा नहीं कि हमने नहीं किया। और ऑलरेडी फीस कोई ज़्यादा भी नहीं है, फीस जेन्युइन फीस है, ऐसा फीस ज़्यादा भी नहीं है। लेकिन फिर तीन बार उन्होंने कहा तो हम समझ गए कि इनका नेचर है। फिर उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, आप जो कह रहे हैं वही करिएगा, खुश होके चले गए। अच्छा, फिर बगल में जो स्टाफ बैठा था, मैंने उससे कहा कि कुछ सीखा तुमने क्या? कहा कि क्या सीखा, आपसे कोई भी काम करवा सकता है। <laughs> बस खाली वो आपसे तीन चार बार कहे आप मान जाएंगे, कर देते हैं आप। हमने कहा नहीं है, और कुछ बताओ, और क्या सीखने को मिला। मैंने कहा कि इनको पता ही नहीं था कि इन्होंने बच्चे को भीख मांगना सिखा दिया।
गॉट द पॉइंट?
Yes, sir.
यहाँ तक सोची नहीं गई होगी। बच्चा देख रहा था कि फादर ने एक बार कहा नहीं माने, दो बार कहा नहीं माने, तीन बार कहा तो इसी को तो भीख कहते हैं, और क्या कहते हैं कि तीन बार कहो तो मान जाएँगे। उस बच्चे ने सीख लिया। अच्छा, मैं क्या सिखाता बच्चे को? अगर बच्चा साथ में है, कंसेशन की बात करनी भी होगी तो बच्चे के सामने नहीं करेंगे ना, कभी नहीं, उसके सामने कभी नहीं करेंगे।
Yes.
और अगर बच्चा साथ में है तो हम क्या करेंगे, sir how much I have to pay, I will pay full fees. यार एजुकेशन तो प्राइसलेस होती है, हमने यहाँ पे दो चार हज़ार बचा भी लिया तो क्या, कहाँ के राजा बन जाओगे, और वो एजुकेशन है। अच्छा, दूसरा क्या होता है कि जब when you pay the price then you pay attention, इसको रट लीजिएगा, when you pay the price then you pay attention. जब आप कम पे किए होते हो तो अटेंशन नहीं पे करते, ह्यूमन साइकोलॉजी होती है। जब आपका ज़्यादा पैसा लगा होता है तो आप ज़्यादा ध्यान से वो काम करते हैं, ज़्यादा ध्यान से करते हैं।
Yes, sir.
तो ये छोटी सी बात थी। तो फिर उसने स्टाफ ने कहा कि हाँ सर ये बात तो है। फादर को नहीं पता उन्होंने क्या सिखा दिया बच्चे को, क्या सिखाया बच्चे को, भीख मांगना सिखा दिया, है ना। और अगर वो वाला काम किया होता उन्होंने, कितना हुआ सर, ये लीजिए, दो मिनट बैठे, थैंक यू। और फिर, फिर खाली एक काम कहते हैं कि सर बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, बच्चे पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। अब बच्चे को अच्छा लगता ना, पढ़ाई की तो बात ही नहीं की उन्होंने <laughs> पूरी बात किसकी की, खाली पैसे की बात की, कितना पैसा बचा ले। तो बच्चे को क्या सिखा दिया आपने, एजुकेशन सिखाया आपने, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है। तो लाइफ से सीखना शुरू करिए। जब सुबह उठते हैं तो इनका नेचर कैसा होता है, सात्विक लोगों का नेचर कैसा होता है, सुबह एक्साइटेड होते हैं, दे आर एक्साइटेड, क्योंकि ड्रीम्स बहुत बड़े बड़े होते हैं इनके पास। जैसे सो के उठे, आंख खोली, बस सपना चालू हो गया, ये करना, ये करना, ये। रासिक वरीड, यार अभी ये नहीं हो पाया, अभी आ, मतलब जैसे घर बन रहा है मान लिया उसका, तो रात को भी परेशान है, अरे यार गिट्टी आनी थी अभी नहीं आई, और दो बजे रात को आ गई, अब यार पता नहीं, अब पता नहीं पूरी ट्रक है कि नहीं है, चोरी ना कर लिया हो उसने, ये ऐसे सोच रहे हैं ये लोग। और सात्विक वाला क्या होता है यार, कितना चोरी करेगा <laughs> सात्विक वाला, क्योंकि वो हैप्पी रहता है, कितना चोरी करेगा, ठीक है। और फिर अगर थोड़ा बहुत ले भी लिया तो इतना मेहनत तो कर रहा है ना यार, ये सात्विक वाला करेगा, ये सात्विक वाला। और रासिक वाला क्या, नहीं नहीं रुको हम आ रहे हैं दो बजे रात को <laughs> हम आएंगे तब गिराना गिट्टी, हम देखेंगे अपने <laughs> आंख से देखेंगे तुमने कितनी गिट्टी गिराई, फिर नापेंगे, पूरा नापेंगे, ये वाला है, ठीक है। और इसलिए ये हमेशा स्ट्रेस रहते हैं, है ना, वरीड रहते हैं, तो हैप्पी नहीं रहेंगे। अच्छा, ये जब उठेगा ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब तामसिक जब उठेगा ये क्या होगा, ये और नीचे जाता है। ये जब, ये जब उठता है तो बिस्तर से निकलना नहीं चाहता, ये कहता है कि थोड़ी देर और अभी उठते हैं। <laughs> ठीक है, इसको क्या कहते हैं? तामसिक कहते हैं, इसको तामसिक कहते हैं। तो इसी से आप पहचान लीजिए कि कौन किस नेचर का है। ठीक है, अगर तामसिक है तो इसके पास तीन चीजें होंगी, इसकी पहचान क्या होगी तामसिक वाले को? तामसिक के पास पहला प्रमाद होगा। प्रमाद लास्ट टाइम पे लिखाया था ना, heedless,
Yes, sir.
Yes
और simple word careless, careless.
Careless.
He is, सबसे बड़ी पहचान इसकी तामसिक वाले के, he is heedless about his health. इसको इससे मतलब नहीं कि क्या खा रहे हैं, मजा आनी चाहिए इसको बस, खूब चटपटा होना चाहिए, मिर्चा होना चाहिए, मसालेदार होना चाहिए। अब इससे मतलब नहीं कि अंदर जाके लीवर पे क्या फ़र्क पड़ेगा, हेल्थ से कोई मतलब नहीं होता है इसको। और सात्विक वाला जस्ट अपोजिट है, सात्विक वाला करेला पसंद करेगा क्योंकि उसको पता है कि करेला क्या करेगा, ये ब्लड प्योरीफायर है, कड़वा हाँ है, सो what, क्या फ़र्क पड़ता है। और तामसिक वाला करेला कभी नहीं खाएगा, वो छी करेला, ये खाने की चीज़ है क्या, करेला कौन खाता है यार, ये तामसिक वाला ये करेगा। तो ये उसका कैरेक्टर आप पहचान सकते हैं। इसके अंदर प्रमाद होता है, आलस होता है, इसकी पहचान आलस से है। और इसको सबसे प्रिय चीज इसकी निद्रा होती है, स्लीप। स्लीप जिंदगी का number one, number one priority पे इसके स्लीप रहती है। Food and sleep, food and sleep, food and sleep, खाना सोना, खाना सोना, खाना सोना, ये इसकी पहचान है। ठीक है, अगर ये दोनों है, आप खूब खाते हैं, खूब सोते हैं, तो आपको हैप्पीनेस मिलेगी क्या? हेल्थ मिलेगी अच्छी?
No, sir.
अगर हेल्थ नहीं मिलेगी तो हैप्पीनेस कहाँ से आएगी? कभी नहीं आएगी। तो अगर हैप्पीनेस लेना तो कहाँ चले?
सात्विक।
सात्विक पे चलें। कहाँ से शुरू करें? सात्विक कैरेक्टर डेवलप करना है, कहाँ से शुरू करें?
हैप्पी रहने की कोशिश करें।
ना, कोशिश नहीं करना है। यस, बहुत अच्छा।
सुबह उठ के।
Early to bed, early to rise, number one, सबसे पहला काम ये होगा, early to bed, early to rise, यहां से शुरुआत होगी। हम वो बात कह रहे हैं जो आप कर सकते हैं, थ्योरी वाली बातें मत करिए, खुश रहने की कोशिश। अरे कौन नहीं चाहता खुश रहना यार, सब लोग तो चाहते हैं। लेकिन आप थोड़ी देर छोड़ दीजिए उनको, देखिए पाँच मिनट बाद उनको मिलिए, एक कैमरा लगाइए उनके फेस पे, उनको पता ना रहे कोई देख रहा है, दो मिनट में मुंह बना लेंगे।
दो मिनट लगे मुंह बनाने में, क्योंकि कुछ कुछ खोज रहे हैं, कुछ मतलब चाह रहे हैं, ठीक है। तो बस जो फॉर्मूला हमने कहा था कि प्रैक्टिस करिए, बार बार प्रैक्टिस, बार बार प्रैक्टिस, तो ये वर्ड याद हो जाएगा ना। साधना का नाम क्या है? सत सहस्त्र साधना, मतलब हंड्रेड से लेकर के थाउजेंड टाइम क्या करना है? प्रैक्टिस करना है, प्रैक्टिस करना, बार बार लिखेंगे, बार बार लिखेंगे, रिकॉल करेंगे, लर्न करेंगे, ठीक है। चलिए फिर अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट न्यूमेरिकल करते हैं। देखिए पहला हम लोगों ने ये किया था, minus two point three zero three N R T log V two upon V one किया था। फिर सेकेंड में हम लोगों ने पी डेल्टा वी लगाया था, minus P delta V. Third में क्या लगाया था?
PV is equals to NR.
हाँ, N R delta T, N R delta T ये किया था, ठीक है। अच्छा फिर अगला क्वेश्चन लिखिए, question number four, question number four copy में लिखिए। Five moles of an ideal gas, five moles of an ideal gas, five moles of an ideal gas at three hundred K and ten A T M pressure, and ten A T M pressure, ten A T M pressure undergoes, undergoes isothermal, undergoes isothermal reversible expansion, isothermal reversible expansion, reversible expansion, reversible expansion to double, to double its volume, expansion to double its volume, expansion to double its volume, double its volume, full stop. Subsequently, subsequently it is isothermally compressed, subsequently it is isothermally compressed to its original volume, compressed to its original volume, to its original volume. तो डेल्टा वी कितना हो जाएगा? Compressed to its original volume, कम, बार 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 बोलिए इसको, compressed to its original volume, compressed to its original volume, क्या मतलब हुआ?
मतलब सर, जिस जितनी पहले थी उतनी भी वापस आ गई।
हाँ बहुत अच्छा, तो डेल्टा we
three hundred.
Zero हो गया, delta V
Yes sir, zero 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 zero, yes.
zero हो गया, Zero हो गया, जीरो हो गया। कुछ नहीं करना, इसको फोकस करने की हैबिट डालिए, बस सोचने की हैबिट डालिए, सोचने की हैबिट डालिए। माइंड को जितना ज़्यादा आप प्रेशर करेंगे उतना डेवलप करेगा, धीरे धीरे डेवलप करेगा। ठीक है, इसलिए कह रहे थे तीन चार बार रिपीट करिए, compressed to its original volume, compressed to its original. बार बार बोलते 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 समझ में आ जाता है कि अच्छा जहां से शुरू किया था वहीं पहुंच गए, तो डेल्टा we zero हो गया। ये ब्रैकेट में लिख लिया अपने हिंट के लिए, delta V zero, delta V zero. अब क्वेश्चन कर रहे हैं full stop, what is the net heat absorbed, what is the net heat absorbed, heat absorbed by the gas, heat absorbed by the gas, and what is the net work done, and what is the net work done by the gas, work done by the gas, by the gas. तब आंसर करते हैं, जब डेल्टा we zero हो गया तो work done P delta V formula होता है। अगर डेल्टा we zero हो जाए तो पी इंटू जीरो Zero हो गया।
Zero.
किसी चीज में जीरो से मल्टीप्लाई कर दें तो, तो जीरो हो जाता है, तो वर्क डन जीरो हो गया, वर्क डन जीरो हो गया।
Zero.
वर्किंग स्टार्ट करिए, लिखिए because the system returns, because the system returns to its original state, system returns to its original state, returns to its original state. So this is a cyclic process. So this is a cyclic process. Cyclic को अंडरलाइन करिएगा, this is a cyclic process, cyclic process. फिर जब हम लोग टाइप्स ऑफ प्रोसेसेस कर रहे थे तो साइक्लिक प्रोसेस डिफाइन करके फिर उसके चार कॉन्सिक्वेंसेस नोट किए थे हम लोगों ने कि साइक्लिक प्रोसेस में क्या होता है। साइक्लिक प्रोसेस में डब्ल्यू जीरो होता है, क्यू जीरो होता है, डेल्टा ई जीरो होता है, डेल्टा एच जीरो होता है, चारों जीरो हो जाते हैं, सारा जीरो हो जाता है क्योंकि कोई वर्क होता ही नहीं है। ठीक है, तो आगे चलिए, full stop. In cyclic process, In cyclic process there is no net heat absorbed, there is no net heat absorbed, no net, net heat absorbed. फिर अगले स्टेप में ये मैथ्स वाला सिंबल देयरफॉर ऐसे डॉट लगा के ना, therefore Q is equal to zero. अगले स्टेप पे therefore Q is equal to zero, words में ना लिख करके इसको क्या कहते हैं मैथ्स में, इस देयरफॉर, देयरफॉर। और सिंस कैसे लिखते हैं,
सर वो उल्टा हो जाता है।
एक डॉट नीचे आता है, दो डॉट ऊपर रहते हैं, ये सिंस होता है, है ना, ये देयरफॉर है।
नीचे
तो therefore Q is equal to zero, Q is equal to zero. फिर अगले स्टेप पे and there is no net work done, and there is no net work done by the gas, net work done by the gas. फिर वही काम अगले स्टेप पे, therefore W is equal to zero, therefore W is equal to zero. तो अब हमको बताइए दोनों जीरो क्यों हो गया, Q भी जीरो हो गया, W भी जीरो हो गया, क्यों?
साइक्लिक
साइक्लिक प्रोसेस था, साइक्लिक प्रोसेस। ये कैसे पता लगा साइक्लिक प्रोसेस?
जहाँ से शुरू हुआ था वहीं पे आके खत्म हो गया।
वहीं पे फिर आ गए, क्योंकि जब इन्होंने ये कहा था, हेलो
गुड आफ्टरनून सर, सुप्रिया बात कर रही हूँ दिल्ली से। आप एजुकेशन
आ, मैम अभी हम, मैम अभी हम क्लास ले रहे हैं, का-, क्लास के बाद हम कॉल करेंगे आपको, ठीक है, ओके। तो जैसे ये कहा सब्सिक्वेंटली इट इज कंप्रेस्ड, पहले तो क्या किया था इन्होंने, पहले एक्सपैंड किया था, जितना वॉल्यूम था उसका डबल कर दिया था, डबल वॉल्यूम किया, एक्सपैंड किया उन्होंने, लेकिन फिर उन्होंने कंप्रेस भी किया, लेकिन कंप्रेस कितना किया, ओरिजिनल पे चले आए।
यस दुगना ओरिजिनल
तो जब ओरिजिनल पे चले गए तो साइक्लिक प्रोसेस हो गया। If a process any system undergo series of changes but ultimately again returns back to its original state, it is called cyclic process. Cyclic हो गया। और साइक्लिक की कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? सबसे पहले तो डेल्टा वी जीरो, अगर डेल्टा वी जीरो तो
यस
डेल्टा एच जीरो और भी जीरो
नहीं वर्क, पहले तो पी डेल्टा वी पे चलेंगे कि जब डेल्टा वी जीरो हुआ तो W is equal P delta V होता है, डेल्टा वी जीरो तो P into zero, W zero हो गया। जब डब्ल्यू जीरो हो गया तो डेल्टा ई क्या होता है,
ज़ीरो
जीरो।
जी जीरो हो जाता है, और फिर डेल्टा एच भी जीरो हो जाता है, तो चारों चीजें जीरो हो जाती हैं। ठीक है, चलिए फिर आगे चलिए, एक क्वेश्चन और करके फिर थ्योरी कंटिन्यू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव लिखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, Five moles of nitrogen, five moles of nitrogen at five ATM pressure, five moles of nitrogen at five ATM pressure, five ATM pressure contained, contained in a 10 liter cylinder, contained in a 10 liter cylinder, contained in a 10 liter cylinder, absorbed, absorbed 30.26, 30.26 kJ, 30.26 kJ of heat, kJ of heat when it expanded, when it expanded to 200 liter, expanded to 200 liter at 2 atm pressure, at 2 atm pressure, 2 atm pressure. Now stop writing, अभी पूरा नहीं हुआ। अभी तक बताइए क्या कंडीशन दी गई आपको। 5 मोल नाइट्रोजन थी, 5 एटीएम पे रखी थी, 5 एटीएम पे रखी थी, और जिसमें रखा था उस सिलेंडर का वॉल्यूम टेन हंड्रेड लीटर। अच्छा, किसी गैस का वॉल्यूम कितना होता है? किसी गैस का अपना कोई वॉल्यूम होता ही नहीं है। It occupies the volume of the container, container. तो इनडायरेक्टली ये वॉल्यूम किसका है? गैस का। जो वॉल्यूम सिलेंडर का होगा वही वॉल्यूम गैस का हो गया। भाई हमें गैस, हमें सिलेंडर के वॉल्यूम से क्या, हमको तो गैस से मतलब है कि कितना प्रेशर कितना वॉल्यूम है। भाई वर्क सिलेंडर पे थोड़ी ना होना है कि सिलेंडर को कंप्रेस कर रहे हैं, गैस को कंप्रेस कर रहे हैं, हमको तो गैस से मतलब है। तो आगे से तो गैस की प्रॉपर्टी है, गैस को, gases do not have their own volume, gases occupy the volume of the container. Container जिस कंटेनर 10 लीटर गैस है उसको अगर आपने 15 लीटर के कंटेनर में ट्रांसफर कर दिया तो अब उसका वॉल्यूम 15 लीटर हो जाएगा। अब आपने क्या किया, उसको 5 लीटर के कंटेनर में ट्रांसफर कर दिया तो 5 लीटर हो जाएगा, गैस कंप्रेस हो जाएगी। तो गैस का अपना वॉल्यूम नहीं होता है। तो गैस के बारे में क्या दिया, 5 मोल गैस थी, फाइव एटीएम पे रखी थी और उसका वॉल्यूम कितना था?
Hundred
hundred litre, hundred litre. अच्छा, फिर क्या किया इसने 30.26 केजी हीट क्या किया?
एब्जॉर्ब
एब्जॉर्ब किया। अच्छा, गैस हीट कब एब्जॉर्ब करती? जब गैस,
जब वो लाइक एक्सपैंड होती है।
हाँ, 100 पे थी, 200 पे आ गई, डबल एक्सपैंड हो गई।
टू हंड्रेड
लेकिन अब एक प्रॉब्लम है,
प्रेशर कम
हाँ, जो एक्सपेंशन हो रहा है वो 5 पे हो रहा है कि 2 पे हो रहा है?
सर नहीं वो वो तो फाइव मोल्स ऑफ नाइट्रोजन है ना, तो लाइक वो तो
5 मोल एंड 5 एटीएम प्रेशर।
ओ अच्छा सॉरी।
जो आपको बार बार पढ़ के दिमाग लगाना होगा कि यार जो एक्सपेंशन हुआ है वो 5 एटीएम पे हुआ है कि 2 एटीएम पे हुआ है।
हाँ वही सर, हाँ वही हम सोच रहे थे।
हाँ,
सर टू एटी
क्योंकि अगर प्रेशर कम नहीं होगा तो गैस एक्सपेंड कैसे करेगी?
टू एटी पे
अगर 5 ही रखा आपने तो कैसे गैस होगी? अगर गैस में वॉल्यूम चेंज करना है तो प्रेशर तो चेंज करना पड़ेगा आपको। इसका मतलब कि इस क्वेश्चन में इस 5 एटीएम से कोई मतलब ही नहीं है।
कंफ्यूज करने के लिए।
हाँ, इसलिए कि आप कुछ करिए, <laughs> पी वन पी टू कुछ लगाइए, इसीलिए मैंने इसको बोल्ड किया, हाईलाइट किया है ना। अच्छा, अब बिना देखे अभी तक बता सकते हैं क्या दिया है क्वेश्चन में, बिना देखे?
Sir five moles of nitrogen
हाँ,
उसको वन हंड्रेड लीटर सिलेंडर में रखा गया और उसको फिर उसने हीट अब्जॉर्ब किया।
बहुत, हाँ रखा गया था, हाँ, कुछ भी, कुछ भी, कुछ भी, बस हीट एब्जॉर्ब किया इतना काफ़ी है, एग्जैक्ट डेटा नहीं चाहिए हमको। मतलब हम चाह रहे हैं दिमाग में वो पिक्चर आ जाए कि क्या किया गया क्वेश्चन में।
फिर हीट अब्जॉर्ब किया, फिर वो एक्सपैंड हुआ टू हंड्रेड लीटर तक एट टू एटी प्रेशर।
हाँ, 2 एटीएम पे, मतलब गैस डबल एक्सपैंड कर गई, Gas expand कर गई।
Yes sir.
अब क्वेश्चन नोट करिए, क्वेश्चन है what is the change, what is the change in internal energy, what is the change in internal energy of the gas, of the gas. ठीक है, अब हमको बताइए डेल्टा ई का फॉर्मूला बताइए।
Q plus
Q plus W, बहुत अच्छा है।
इस क्वेश्चन में क्यू एंड डब्ल्यू में से क्या दिया है, क्या निकालना है?
क्यू दिया डब्ल्यू
क्यू दिया है, बहुत अच्छा, डब्ल्यू निकालना है। तो इनडायरेक्टली अभी रुक जाइए, पहले सुन लीजिए हमको। क्वेश्चन करने के पहले अगर आप क्वेश्चन एकदम समझ में आ जाए तो आपको करने में मजा आएगी। फिर ये पता रहे कि क्या करना है। अरे आप यहाँ से निकले मान लिया, ठीक है, पापा ड्राइव कर रहे हैं और आपको ये नहीं पता है कि कहाँ जा रहे हैं, पापा कहाँ जा रहे हैं अभी बता रहे हैं, अभी आपको अच्छा लगेगा। हम वो अभी कहाँ जा रहे, पहले ये तो बताइए कहाँ जा रहे हैं। कानपुर जा रहे हैं, बनारस जा रहे हैं, लखनऊ जा रहे हैं, जा कहाँ रहे हैं? अच्छा, अगर पापा बता दें कि हम लोग बनारस चल रहे हैं, अब बच्चा खुश हो जाएगा। अब बनारस के तो इमेजिन करना शुरू कर दिया उसने, और अब बार बार वही कहिए, अच्छा रुको अभी बता रहे हैं, अभी बहुत ज़रूरी एक बात कर रहे हैं तो बताते हैं। अब बच्चे को मज़ा नहीं आएगा। <laughs> कोई भी चीज़ है हमेशा याद रखिएगा। I read a book, book का नाम है seven habits of highly effective people, ये बुक का नाम है seven habits of highly effective people. तो राइटर ने क्या किया कि वर्ल्ड के बहुत सारे सक्सेसफुल लोगों की हैबिट्स उसमें लिखी। कितनी हैबिट्स? सेवन हैबिट्स, बहुत सक्सेसफुल लोगों की। और जो नंबर वन हैबिट उसने लिखी, नंबर वन हैबिट जो सब में कॉमन होती है, all these successful people they start anything keeping end result in their mind. ये नंबर वन हैबिट होती है। क्या कहा मैंने?
All these people start anything keeping a result in their mind.
End result in their mind, कि कहाँ जाना है।
And
ये नहीं होता है अभी अभी क्या कर रहे हो, अभी सोचा नहीं है, अभी सोचा नहीं है। पढ़ाई क्यों कर रहे हैं? बस बस कर रहे हैं भाई। ये जैसे न्यूमेरिकल नोट कर रहे हैं, लेकिन एक भी चीज अंदर नहीं गई तो कैसे शुरू। अभी मैंने क्वेश्चन बाद में किया आपसे, पहले हमने ये दिखा दिया कि क्या-क्या दिया है, तो आपका दिमाग सोचना शुरू करेगा। नहीं, ज़्यादातर बच्चे क्या होते हैं, लिखते रहते, दिमाग कहीं और रहता है उनका, तो ये क्वेश्चन अंदर थोड़ी जाता है। तो अपने आप को इसमें इन्वॉल्व करिए। कैसे करें इन्वॉल्व? बार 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 करते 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 इन्वॉल्व हो जाएगा। ठीक है, डेल्टा ई हमसे पूछा इन्होंने, तो डेल्टा ई हमको पता है क्यू प्लस डब्ल्यू होता है, और जब बार बार पढ़ेंगे तो ये दिखाई पड़ेगा कि ये दिया था, क्यू दिया था, हमको डब्ल्यू निकालना है। अब आप क्वेश्चन देखिए कि जो वर्क हुआ है वो रिवर्सिबल है कि इरिवर्सिबल है।
हाँ।
अभी जो हम लोगों ने कहा था कि इस प्रेशर का कोई मतलब ही नहीं है, वर्क तो इस प्रेशर पे हो रहा है,
हाँ।
तो अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो प्रोसेस रिवर्सिबल के इरिवर्सिबल? रिवर्सिबल में प्रेशर
um, होता है चेंज होता
चेंज होता है, चेंज होता है, इरिवर्सिबल प्रेशर कांस्टेंट रहता है, तो ये प्रोसेस इरिवर्सिबल है।
ये रिवर्स तो सर प्रेशर चेंज तो हुआ मतलब पहले फाइव पे थे
ना ना फाइव से यहाँ तक नहीं लाए हैं, इन्होंने कहा when it expanded to 200 litre at 2 ATM pressure, at 2 ATM pressure
तो सर उसके बाद फिर प्रेशर कम नहीं कर सकते।
नहीं, मतलब पाँच लीटर पे तो रखी थी गैस, लेकिन जो एक्सपेंशन हुआ है वो इस पे हुआ है, टू पे हुआ है, एक्सपेंशन टू लीटर पे हो रहा है।
हाँ।
तो पहला जो प्रेशर दिया है वो कंफ्यूज, भाई आप कितने पे थे उससे क्या मतलब, वर्क किस पे प्रेशर पे किया ये तो बताइए, है ना। तो प्रोसेस हमारा इरिवर्सिबल हो गया। तो इरिवर्सिबल प्रोसेस का वर्क डन क्या होता है?
Minus P delta V.
minus P delta V. ठीक है, अब वर्किंग स्टार्ट करिए, लिखिए delta E is equal to Q plus W, delta E is equal to Q plus W. फिर अगले स्टेप में given that, given that Q is equal to
Thirty point
thirty point two six K J.
kilo
अब रुक जाइए, एक यहाँ पे गड़बड़ है मामला, इसको चेंज करेंगे क्या कुछ कि कोई जरूरत नहीं है, केजे को किसी यूनिट पे चेंज करेंगे? पी डब्ल्यू, हाँ बोलिए चल,
मेरे नहीं।
हाँ कोई जरूरत नहीं है।
नहीं कोई ज़रूरत नहीं।
हम एक काम करेंगे, जो वर्क डन पी डेल्टा we निकालेंगे उसकी यूनिट क्या आएगी,
कहीं के जी होगी।
कैसे होगा? पी डेल्टा वी, पी की यूनिट क्या है?
सर एंड में के जी में कन्वर्ट कर देंगे फिर मतलब
हाँ तो हाँ वही तो सुनना चाह रहे हैं, कैसे कन्वर्ट करेंगे?
सर डिवाइड कर देंगे जो भी एंड रिजल्ट आएगा थाउजेंड से।
नहीं किससे डिवाइड करेंगे? नहीं अभी रुक जाइए भाई, पहले ये हमको बता दीजिए इसकी यूनिट क्या आएगी, पी डेल्टा वी की यूनिट क्या आएगी ना, ये लीटर या एटमॉस्फेयर, लीटर एटमॉस्फेयर, लीटर एटमॉस्फेयर को जूल में कैसे कन्वर्ट करते हैं
अच्छा। जूल। अच्छा डिवाइड करते
ना, ये लिखा था लास्ट टाइम पे हम लोगों ने,
सर मल्टीप्लाई करते हैं।
मल्टीप्लाई करते हैं किससे, बहुत वेरी गुड, बहुत अच्छा, वेरी गुड, बहुत अच्छा।
वन Hundred and one point
ये मल्टीप्लाई किया हमने 101.3 से, 101.3 से, उसके बाद फिर 1000 से डिवाइड कर दिया तो केजी हो गया।
divide
तो वर्क डन निकालते हैं। चलिए फिर ये तो ऐसे रहने दीजिए, फिर लिखिए W is equal to minus P delta V, W is equal to minus P delta V। P कितना?
two eighty
2 ATM, हाँ लिखिए 2। फिर V2 कितना? V2 minus V1 करेंगे डेल्टा V निकालने के लिए, 200, हाँ 200 माइनस 100,
Two hundred. Yes sir.
200 माइनस 100, तो इसका डिफरेंस 100 आ जाएगा।
Yes sir.
वर्क हमारा हो गया 200 लीटर एटीएम, 200 माइनस 200 लीटर एटीएम।
Minus two hundred.
Yes sir
फिर क्योंकि हीट हमारी केजे में थी तो हमने वर्क डन को केजे में कन्वर्ट किया।
Change. Yes sir.
फिर अगले स्टेप में आ जाइए, is equal to minus two hundred into hundred one point three, hundred one point three, तो ये क्या हो गया? ये जूल हो गया। जहाँ गाड़ी रुकेगी रिजल्ट बताइएगा हमको, कहीं गाड़ी रुक रही है कि चल रही है गाड़ी?
हम्म चल रही है।
ठीक है, तो 101.3 से मल्टीप्लाई किया तो अब ये जूल हो गया। फिर अगले स्टेप पे आई इज इक्वल टू माइनस, नहीं फिर ही मल्टीप्लाई किया हमने, मल्टीप्लाई किया तो ये वैल्यू आती है 20,260
Yes sir.
माइनस 20,260 यूनिट जूल, अभी जूल है। उसके बाद केजे में कन्वर्ट कर दीजिए। फिर अगले स्टेप में माइनस 20,260 अपॉन 1000 केजे हो गया, ये किलो जूल हो गया। तो जब 1000 से डिवाइड करेंगे तो ये 3 डेसिमल शिफ्ट हो जाएगा, 3 प्लेस शिफ्ट हो जाएगा, तो हो जाएगा minus twenty point two six, minus twenty point two six K J, minus twenty point two six K J.
Yes sir.
सर वो वहाँ पे two hundred minus one hundred है ना, तो तो फिर लाइक वो हंड्रेड माइनस हंड्रेड नहीं होगा क्या?
अच्छा हाँ बोले तो हाँ नहीं 200।
अच्छा सॉरी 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 सर, हाँ समझ गए सर, हम हम हमारा मेरा दिमाग काम करना बंद कर दिया।
<laughs> अच्छा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
सॉरी।
नहीं पहली बात तो जानते हैं, never feel sorry, never feel sorry, क्योंकि माइंड क्या होता है ना, चेंजेस होते रहते हैं हमारे अंदर। हाँ
आपने बोले कभी कभी कंफ्यूजन
हाँ होता है, होता है, लेकिन आप क्लास 10 तक आइंस्टीन कंफ्यूज रहता था क्लास 10 तक। क्यों कंफ्यूज रहता पता है? क्योंकि उसके दिमाग के अंदर 4 स्टेप चलते थे। This was the main cause of his confusion. So बोलते बोलते भूल जाता था क्या बोल रहे थे, क्योंकि अंदर इतनी सारी चीज़ें चल रही होती थी उसके। और टीचर जैसे कुछ पूछ रहा है, कुछ बात कर रहा है, और इसका जो क्वेश्चन होता था उसके अंदर 4 स्टेप अंदर होते थे उसके दिमाग के अंदर। तो टीचर कहे बेवकूफ़ी की तुम बात कर रहे हो, गेट आउट। तो आइंस्टीन को क्लास से, स्कूल से निकाला गया था, ये पता है कि नहीं?
पता है सर।
हाँ, ये निकाला गया था। तो कहा जाता है कि क्लास 10 तक लोग आइंस्टीन को नहीं समझ पाए थे, कह रहे थे बेवकूफ़ है ये। और आइंस्टीन हकलाते थे बोलते समय, तो बच्चे मजाक उड़ा लेते थे उस समय। तो किसी को आप जज नहीं कर सकते, किसी को जज नहीं कर सकते, किसी को जज नहीं कर सकते। और एवरी 100 डेज याद रखिएगा इसको, थॉट्स आर चेंज्ड। कोई बच्चा अभी पढ़ाई नहीं कर रहा है, डजंट मीन कि आगे पढ़ाई नहीं करेगा। कोई बच्चा अभी पढ़ रहा है, डजंट मीन कि आगे पढ़ेगा। दोनों बातें होती हैं, दोनों बातें होती हैं। किसी बारे में कुछ नहीं कह सकते, सब अल्लाह मियाँ डिसाइड करते हैं, <laughs> सब गॉड डिसाइड करते हैं, जैसी बुद्धि हो गई। हाँ, अगर सात्विक कैरेक्टर डेवलप किया तो पढ़ना चालू कर देगा, और तामसिक आया सोना चालू कर देगा।
सर वो लास्ट बीच वाला।
रासिक वाला है तो वो वरीड रहेगा, वो स्ट्रेस्ड रहेगा, वो नहीं पढ़ेगा, काम करेगा, लेकिन पूरी तरह से नहीं पढ़ता है।
अच्छा। पड़ेगा नहीं।
उसको कर, अरे यार जूता पॉलिश करना था, फिर वो छोड़ दिया उसने, फिर जूता पॉलिश करने चले गए, फिर जूता पॉलिश कर रहे हैं, अब मोबाइल नहीं चार्ज था यार, अब बैटरी उसकी ख़त्म हो रही है। तो वो हमेशा परेशान रहता, एक काम कंप्लीट नहीं करेगा। कंप्लीट कौन करता है? सात्विक वाला करता है, क्योंकि एकदम माइंड उसका काम रहता है, एकदम काम रहता है। ठीक है, देखिए जरा, एक एक हमको याद आ गया, दो चीजें देखें, सी ए एल एम और एक है के डबल ए एम, दोनों काम है। ये काम है, <laughs> हिंदी वाला काम है ये। <laughs> ये कौन सा काम है? ये डिजायर वाला काम है।
जो राजसिक होता है उसका माइंड फुल ऑफ काम होता है। <laughs> सात्विक वाला का माइंड फुल ऑफ काम होता है। <laughs> समझे? दो तरह का काम है, दो तरह का काम। एक, एक अभी सोच रहे थे एक टी शर्ट ऐसे छपवाएँगे, इस पे दोनों यही लिखेंगे काम के बारे में कि दो तरह का काम होता है। हम ऐसे लिखेंगे, अब ये टी शर्ट खूब बिकेगी क्योंकि लोगों को नई नई चीज़ पसंद आती है ना। देखिए हम ऐसे लिखेंगे माइंड, फिर ऐसे दो पार्ट में दिखाएँगे। दो तरह का माइंड होता है, एक होता है काम माइंड, एक होता है काम माइंड, और दूसरा क्या होता है काम माइंड। दो तरह का माइंड होता है, है कि नहीं? तो अब जिसको समझ आएगा वो समझ आ जाएगा, अच्छा ये दो तरह का माइंड है। तो कैसा माइंड बनाना चाहेंगे आप? पहला वाला, पहला वाला, ये, ये सात्विक होता है और ये, ये राजसिक होता है, राजसिक वाला है ना।
ये रहा।
और तामसिक वाले का माइंड कैसा होता है? <laughs> नहीं, उससे राइमिंग वर्ड कोई ढूंढिए, कोई राइमिंग वर्ड मिले, हैं? नहीं, जैसे ये काम काम आया, काम काम जैसा राइमिंग।
तो आराम भी तो सर इससे मिलता जुलता
नहीं नहीं रुक जाइए, नहीं नहीं रुक जाइए, रुक जाइए, नहीं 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 नहीं, मिल गया, मिल गया। ये होता है <laughs>
काम
कम माइंड होता है इनके पास,
काम
है कि नहीं? इसको चाहे कॉपी में लिख लीजिए, बहुत बढ़िया बन गया ये कि तीन तरह का माइंड होता है, काम माइंड है, काम माइंड है और कम माइंड है। <laughs> आप पूछे भाई आपका माइंड कैसा है, <laughs> है ना? काम माइंड, काम माइंड, कम माइंड। और ये जो था ये सात्विक था, पहला वाला सात्विक था, दूसरा वाला राजसिक था, जो हमेशा क्या रहता है? परेशान। इसका नाम होना चाहिए मिस्टर परेशान, ठीक है। और तीसरा वाला कैसा है? तामसिक है, ये है। काम माइंड सात्विक होता है, फिर दूसरा काम माइंड राजसिक, और तीसरा कम माइंड हो गया, एक ए कम हो गया, बस एक ए हटा दिया, काम बन गया, कम माइंड, तामसिक, तामसिक। एक एक वर्ड और लिख लीजिए तो आपको इंफॉर्मेशन मिल जाए।
सात्विक की सबसे बड़ी पहचान क्या है? He loves peace of mind, he loves peace of mind. और ये रासिक वाला पीसेस ऑफ माइंड। <laughs> ये पीस ऑफ माइंड, ये पीसेस ऑफ माइंड है।
सर नहीं है सर।
पीस ऑफ माइंड मतलब शांत,
वो तो सब पता है, वो पीसेस ऑफ माइंड का।
पीसेस मतलब एजिटेटेड माइंड। पीसेस मतलब बहुत सारे टुकड़े होते हैं उसके माइंड के, कई सारे पीसेस होते हैं, क्योंकि बहुत सारे काम रहते हैं ना।
ओ अच्छा अच्छा। अच्छा।
हाँ, तो instead of peace of mind they love pieces of mind. इसको खूब टुकड़े बांट करके रखते हैं, है ना। तो इनकी पहचान, इनका रिजल्ट क्या होता है? पीस। माइंड इनका पीस पे रहता है, ठीक है। और इनका माइंड कैसा रहता है ना, एजिटेटेड, एजिटेटेड माइंड होता है, एजिटेटेड माइंड, एजिटेटेड माइंड। और इनका माइंड कैसा होता है? क्या लिखा?
No
no mind.
No mind.
क्योंकि इनका माइंड कोई और कंट्रोल करता है, इनका अपना माइंड ही नहीं होता है। इनका माइंड कौन कंट्रोल करेगा? इनका माइंड फूड कंट्रोल करता है, इनका माइंड स्लीप कंट्रोल करता है, इनका माइंड म्यूजिक कंट्रोल करेगा। उनको ये नहीं पता होता है कि ये जो गाना सुन रहे हैं इसको, इसका पैसा किसी और को मिल रहा है, यहाँ तक दिमाग ही नहीं जाता उनका। अरे कुछ ऐसा करो कि तुमको पैसा मिले। They will go to movie, पैसा खर्च करते हैं ये। ये नहीं पता है कि आप मूवी देख रहे हैं और पैसा दे रहे हैं किसी को, आप बैठ करके कोई ऐसा काम करो लोग आपको पैसा दें। ये तमस, इसलिए तो कहा ना कि तमस की पहचान क्या है, जो हमने कहा माइंड कैसा होता है इनका,
Careless.
हीडलेस, मतलब सोचते ही नहीं है कि लाइफ जा कहाँ रही है, क्या मिलेगा, क्या खा रहे हैं, लाइफ कहाँ जा रही है, क्या प्लानिंग है, पढ़ाई क्यों कर रहे हैं, कभी बैठ के नहीं सोचते हैं। तो डेली प्लानिंग होनी चाहिए कि पढ़ क्यों रहे हैं यार, एंड रिजल्ट क्या है इसका, क्यों कर रहे हैं। अब अगर जिस दिन आपको ये पता लग गया कि नहीं यार हम पेरेंट्स को वर्ल्ड टूर कराना चाहते हैं, पेरेंट को मर्सिडीज गिफ्ट करना चाहते हैं, इसलिए पढ़ रहे हैं। अब पता नहीं, आप सपना बनाइए, आप हेलीकॉप्टर गिफ्ट करना चाहते हैं। अच्छा बताइए, सपने का रियलिटी से कोई रिलेशन होता है क्या?
सपने का रियलिटी से कोई रिलेशन होता है?
Yes sir.
हाँ, नहीं होता। ये पढ़िए क्या लिखा, the greatest dreams are
Always unreal.
always unrealistic and illogical. Illogical भाई अभी आप हेलीकॉप्टर खरीद सकते हैं क्या?
नहीं।
इलॉजिकल हो गया। लेकिन, लेकिन क्या ये हो नहीं सकता हेलीकॉप्टर खरीद लें आप?
No sir.
बिल्कुल हो सकता है। हाँ, वर्क करना पड़ेगा उसके लिए, काम करना शुरू कर दिया आपने तो ये। और सपने याद रखिएगा, ड्रीम्स कम ट्रू। किसी के सपने पे हंसना नहीं चाहिए। जो लोग अपने ऊपर बिलीव नहीं करते वही दूसरे पे हंसते हैं, याद रखिएगा। जो अपने बिलीव करते हैं वो कभी हंसते नहीं किसी के ऊपर, क्योंकि उनको पता हार्डवर्क से कुछ भी कर सकते हैं यार, कुछ भी कर सकते हैं। हाँ, क्या किया उसने, दुनिया से संन्यास लिया और अपने वर्क पे फोकस किया, दस घंटे पढ़ना शुरू कर दिया, सारी फ्रेंडशिप सब खत्म, कुछ नहीं, अब हेलीकॉप्टर है और कुछ नहीं, हेलीकॉप्टर देना है मम्मी पापा को, यही सपना बना लिया हमने, बस काम करना शुरू कर दिया। और इस ये ह्यूमन लाइफ तो इतनी बढ़िया चीज़ है, आप whatever your mind can conceive and believe you can achieve, ये खाली ह्यूमन माइंड के साथ होता है ऐसा, केवल ह्यूमन माइंड के साथ, ठीक है। तो इन, तो फिर आप अपना डिसाइड करिए किधर चलना है, हमको सात्विक पे चलना है। तो सबसे पहला काम क्या करें सात्विक करने के लिए,
हाँ।
इसके लिए, हाँ नहीं नहीं ये किया है, इस, इसको, इसके लिए दो काम करना पड़ेगा आपको।
फर्स्ट वाला।
ये किया हमने,
I
ये, ये देखिए, आर ई आर ई, दो काम करना है, retire early rise early, R E R E बना लिया मैंने, ऐसे बनाते रहते हैं हम। R E R E, retire early, क्योंकि वो तो पुराना हो गया था, early to bed early to rise, तो थोड़ा और मसाला डाल दिया हमने थोड़ा, ये आर ई आर ई, तो नया आदमी को लगे ये आर ई आर ई क्या होता है, है ना। तो आर ई का हो गया रिटायर अर्ली, दूसरा आर ई राइज अर्ली। यहाँ से शुरुआत करनी पड़ेगी, यहाँ से शुरुआत। और अगर ये दोनों कैरेक्टर है तो थोड़ा या, ये करना शुरू कर दिए, माइंड अपने आप शांत होना शुरू हो जाएगा, माइंड वर्क करना शुरू करेगा, तो ये दोनों कैरेक्टर अपने आप धीरे धीरे कम होने लगेंगे। ठीक है, चलिए वापस आ जाते हैं। अब हम लोग डेल्टा ई निकाल देते हैं फिर। तो फॉर्मूला था delta E is equal to Q plus W, Q plus W. Q हमको दिया था क्वेश्चन में thirty point two six, thirty point two six. W अभी आपने निकाला minus twenty point two six,
Yes
सब्सट्रैक्ट कर दें एग्जैक्ट टेन, टेन के जे। पॉइंट टू सिक्स ऐसा डेटा ही दिया था कि वो एग्जैक्ट सब्सट्रैक्ट हो गया, तो टेन के जे हो गया आंसर। माइनस की प्लस,
Plus.
प्लस होगा क्योंकि एब्जॉर्ब किया था हीट वहां पे, टेन के जे हो गया। This is the answer, ten K J is the answer. ठीक है, अगली हेडिंग करके छोड़ दीजिए। हेडिंग करिए एंथैल्पी ब्रैकेट में H and enthalpy change, and enthalpy change delta H. बस हेडिंग करके छोड़ दिए, कल हम लोग कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, थैंक यू।